खेत में चल रही भैसो को भगाने को लेकर हुआ विवा तीन लोगों ने मिलकर एक युवक के साथ की मारपीट पुलिस ने दर्च किया मामला बैरार थाना शेतर के अंतरगत आने वाले ग्राम खद गाउं में तीन लोगों ने मिलकर एक यूवक के साथ जम कर मारपीट कर दी जिससे वागंभी रूप से घायल हो गये जिसको उपचार हेतु अस्पताल में भरती कराया गया है वहीं बैरार थाना पॉलिस ने मामले दर्च कर भी वेचना में लिया है जानकारी के नुसार बीरू और्फ सुरेंद्र यादव पुत्र बद्री यादव ने जानकारी देते हुए बताया कि उनके भाई के एक खेत में गाउं के ही कमलू यादव की भैसे चर रही थी जवा और उसका बतीजा रडवीर यादव और छोटू भैसो को भगाने गए तो सरसो की खेत में सरसो में बैठे कमलू यादव श्रिनिवास यादव और रामनिवास यादव आए और गाली गलोच करने लगे और उसके बतीजे रडवीर के साथ लाठी कुलहाडी से जम कर म पीट करती जिसे रडवीर गंभी रूप से घायल हो गया जिसको प्चार हेतू अस्पताल में भरती कराया गया। महीं बैरार थाना पोलिस ने मामला दर्ज कर विवेचना में लिया। संबाद्धात धरमेंदर शर्मा की रिपोर्ट। झाल झाल झाल